गाउं से आ गये थे चटनी बनाने के लिए कुछ अच्छे आम पर वो मात्रा में इतनी जादे थे कि वो चटनी से काफी जादे थे चटनी बनाने से तो मैंने उसे कटवा लिया दुकान पर काट देते हैं भही अलो और उन्होंने इतने बड़े बड़े टुकड़े इसके कर दिया था उन्होंने ये आप देख सकते हैं ये इत्ते बड़े बड़े से टुकड़े हैं कि यह देख और बीच में जो इसकी गुठलियां होती वह तो hard है लेकिन उसके बीच में जो उसका होता है सॉफ्ट वाला सॉफ्ट सी जो गुठली निकलती है वो सारी इसमें थी अभी तो ये देखें कुछ इस तरह से क्लीन करना था टुकडे काफी बड़े बड़े थे जबकि मुझे बहुत छोटे टुकडे चाहिए थे लेकिन ये चाकू से नहीं हो सकता था इसलिए मैंने दुक पीसे रखें वैसे भी अचार जो है वो तोड़ी चोटी टुकडे ही अच्छे लगते हैं क्योंकि बड़े टुकडे अक्सार नहीं खाया जाता अगर जिसको जादा खाना हो कई दो-तीन टुकडे ले सकता है और ये अचार धुल के आम को मैंने इस तरह से पीसे करवाय थे कट करवाय थे और उसको मैंने फिर से बड़े से एक बर्तन में डालके और उसमें नमक और हल्दी मिला के मैंने इसे रख दिया था तो ये शाम के टाइम मैंने इस तरह से किया था इसमें नमक और हल्दी मिला के और मैंने इसे रख छोड़ा था ये इसलिए जरूरी है कि त अलग हो जाया इससे तो यह शाम की टाइम मैंने इसे किया था यह देखें और इससे क्या करना था मुझे रख छोड़ना था वैसे तो अगर आप मॉर्निंग में करना है तो तीन से चार घंटे में यह पानी अलग हो जाता है इसमें से मैंने रात में किया था और अगले दिन म बनाके रख दिना था तो यह देखें इसमें काफी सारा छिइसका पानी निकल के आया है यह देखें और इस बनाना आशाक को भषा हुग करतके साथ लौग दादी गुषित कि आगी इसमी अकशा है। हम बच्पन में खाते आएं बच्पन से आज हम पही रेसिपी आप से शेयर करने हैं बहुत ही थोड़ी से मसालों के साथ और बिल्कुल कोई भी गैस पर हमें नहीं गैस ऑन करना है जलाना है धूप में बखा के हम बनाएंगे और थोड़ी से इतने सारे अचार को मैंने आधी इसे बीडियो देखें कि वीच बीच में में मैने इसे लबे समय doitने के लिए और काफी सारे टिप्स त्रिक्त बताये हैं तो आप पूरी वीडियो देखें इसे तो ये देखें ये इसका पानी है इसे रख देते हैं क्योंकि हमें बाद में इसकी जरूरत पड़ेगी और साथ में जो आम मैंने रखा है ये इसे रख लेते हैं हम धूप में तो धूप में कितना सुखाना है इसे जब तक कि इसके जो पीसे हैं वो मोड़ना जाए काफी स्रिंक्ट ना हो जाए तब तक हमें सुखाना है तो यहां पर यह देखें यह मैंने 70-80 ग्राम मेथी दाना लिया है दो किलो आम के लिए और यह है सौफ है 180 ग्राम 2 टेबल स्पून कलाउंजी है और यहां पर दोनों तरह के लाल मिर्चे है कश्मीरी मिर्च है और TIKHI भाई लाल मिर्च है जो के अबने टेस्ट के हिसाब से डालने पीखा अगर पसंद हो दो टेबल स्पून के करीब हल्दी है, हल्दी पहले भी मैंने डाली थी, हींग है, दो टी स्पून तो बस यही मसाले हैं, और अभी क्या करना हमें, यह नमक मैंने लिया है, आधी कटोरी मैंने लिया है नमक पहले से उसमें मैंने डाला भी हुआ है अभी आदी कटोरी है देखते हैं जितना यूज होगा उसमें डालेंगे तो मैंने पैन गरम किया है और यहां पे बस मसालों को हलका सा मौश्चर निगालने तक हमें इसे सेखना है इसे अगर आप धूप में भी सुखा सकते हैं तेज धूप है उसमें भी आप रखके इसे सुखा सकते हैं पर इंस्टेंट मुझे जल्दी बनाना है मैंने गैस पे हलका सा इसे गरम कर लिया है और अभी मैंने मेथी डाल दिया और सौफ डाल दिया पैन में तो हमें इसे भूनना नहीं है, कलर नहीं चेंज करना है इसका, सिर्फ एक हलकी सी खुश्बू आने तक हमें इसे गरम कर लेना है सिर्फ, इससे क्या होगा, इसका मौश्यर निकल जाएगा, अचार जो है बिना किसी दवा के, बिना केमिकल के, लंबे समय तक ठीकेगी हमारी, तो यह देखे, खुश्बू आने लगी है करीब करीब, और यह मसाला जो है, गरम हो चुका है, यह देखे, और अभी हम क्या करेंगे, इसे हलका सा कोर्सली इसे ग्राइंड करेंगे, इसे क्या करना है, महीन नहीं करना है, हमें बस ऐसा कि थोड़ा सा मोटा मोटा सा कूट लेना है पल्स मोर पे चला के अपने मिक्सर ग्राइंडर को और इसे हमें मोटा मोटा सा कूट लेना है तो ठंडा करने के बाद इसे तभी कूटे प्रेंट धान रखें कि मसाला ठंडा हो जाए अभी कम्प्लीटली ठंडा है इसे हम कूट की दिखाते हैं, तो ये देखें, मसाला हमारा त्यार हो गया, ये देखें, पिल्कुल दरदरा सा, मोटा मोटा सा ये मसाला है, बहुत जगे तो इसे खड़ा-खड़ा ही डाल देते हैं अचार में, पर मैंने हलका सा इसे दरदरा सा कर लिया है, ताकि इसकी जो गुश्बू है वह बहुत अच्छी तरह से अचार में आ जाए साथ ही इसमें मैंने डाल दी हैं दोनों तरह की मिर्चे पैन हलका हलका सा गरम है यह कलोंजी हल्दी और हींग तो इससे क्या होगा कि यह जो पिसे हुए मसाले हैं इसमें अगर कोई भी मौश्चर होगा तो पै लगा के जो पानी अलग हुआ था उसमें इन मसालों को हम एड कर लेते हैं अच्छी तरह से इस तरह से मेक्स कर लेते हैं तो आप देख रहे हैं अभी काफी लिक्विडी है यह जो पानी में मसाला मैंने डाला है अभी थोड़ी देर में यह फूल जाएंगे मसाले तो इसम वैसे अचार में नमक जाता जाता है तो फ्रेंट्स यहां पे ध्यान रखें पानी बिल्कुल नहीं इसमें होना चाहिए इसको कवर करके हम दूप में रख देंगे थोड़ी देर के लिए और यह देखें अचार आम हमारा सूप चुका है आज पूरे दिन की दूप लगी है मुड़ाम है जकाझ के दिन की दूप बेेखेंड़ा सूप में डूप में रखेंगे था की पानी-पानी साथ है इसमें फूल के सुखह सूखे सुखे से हो गए हैं यह देखें तो यहां पर हम क्या करेंगे इन मसालों में यह सूखह हुए आम को मिक्स कर लेंगे हुआ छी जदा बहुत वह बहुत ज्यादा अभाण has大家 यह राजपी है दादिनावर्नी स Pay forward बच्पन से हम लोग यह अचार तो बनता ही बनता था घर में और इस तरह से सुखा अचार हम त्यार करते थे वह आधे-धे पूरे मतलब इतने छोटे आम हम मैंने पीस किये हैं वह आधे-धे फांक के आम में बनता था यह भर-भर के बीच में पर मैंने इसे छोटे-छोटे टुक्रों में बनाया है और इतने सारे अचार में आधा कब हम इसमें तेल डालेंगे सरसो का तेल है जिसे घरम करके मैंने ठंडा कर लिया है वह इसमें डालेंगे क्योंकि तेल बिल्कुल भी अलग नहीं दिखना चाहिए सिर्फ फलकी सी ग्ले आसे हैं तो चाहिए सिप्ट 95 अप तक नहीं आता है इसको पाहीं भी आप ले जाएंगे तो आराम से बैना इधर tail in itxi पहले अचाहर के चलाद जाएगा tehlt यह तैल बेने इसमें डाल दिया है तेल देखे आपने मैंने बहुत कम nice just kosa Ac Украї तो ए और इसे अच्छी तरर से मि बहुत ही पुराना ये ये अथेंटिक तरीके का अचार मैंने पताया है आपसे और बहुत ही बढ़िया त्यार होगा इसे सर्फ एक से दो दिन के धूप की जरूरत होगी लंबे समय तक ठीके इसके लिए ध्यान रखें कोई भी पानी का टेच नहीं होना चाहिए इसमें हीन के धुएं से इसे धुमा दे के पहले गरम पानी से साफ किया है फिर हीन का धुमा दे के और इसमें थोड़ी सी विनेगर जो है वो डालके से खंगाल के मैंने उसमें मैंने ये अचार स्टोर किया है तो यह आपका अचार बहुत ही अच्छा रहेगा इस तरह से एक पर पर यह जरूर और साथ ही मेरी अचार की बहुत सारी रेसीपी बढ़ी है बिल्कुल अलग अलग सी रेसीपी बढ़ी है चन्न, चन्न, काले चन्न, और आम का और शम, मेती आम का अचार है मीठा अचार 2500 आउं आम के जैम है बहुत सारी प्लियोर, चैनल पर जाकि देखे Babies आगे की मेरी रेसिपी मिलती रहे इसके लिए नोटी वेकेशन बेल को जो है वो क्लिक जरूर करिएगा तो ये देखें मुझे चिढा रहे हैं मेरे हस्बिन की तुम्हें आचार भड़ते से में तुम्हारे मुँ में पानी है जो कि सही बात है और होई जाता है नेचरल है ये और इसको दबा दबा के स्टोर करें इस तरह से मैंने इसे थोड़ा दबा दिया ताकि एर न रहे अंद और देखें तेल बिल्कुल भी नहीं है इसमें बहुत हलका सा सुखा सुखा सा अचार है इसको उपर से कपड़े से बांद के इसका मूँ और धूप में दो दिन तक पस रखें उसके बाद आप अंदर रख लें ये अचार पूरे साल दो साल तक टिकने वाला अचार है तो में कुछ इस तरह से तैयार हुआ है कलर बहुत प्यारा आया है तो इस अचार को इस तरह से किवर करके और इसे दुप में रखें दो दिन में रखने के बाद से आप अंदर रख लें थीं मिफ capacidad पिछाल से बांद बीच में कभी अगर अगर लंबे समय तक यार करें यहां तो रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना ना भूलेगा तो फिर मिलते हैं आप से बाई